मा महा सरस्वती जी की असीन किरपा से यह काववे रचना प्रकाश रवी गरग धिक्षू की गलम से मानव की कोई सीमा नजर नहीं आती है मिलों दूर दूर तक फैले हुए समंदर को देख कर लगता है नुझे क्या इसकी भी कोई सीमा होगी और फिर एक सीमा के बाद वह समंदर भी अपने आपको सीमा में बंदे हुए पाता है मिलों दूर दूर तक फैले हुए रेगिस्तान को देख कर लगता है मुझे क्या इसकी भी कोई सीमा होगी और फिर एक सीमा के बाद वह रेहिस्तान भी अपने को सीमा में बंदे हुए पाता है मिलो दूर दूर तक फैली हुई विशाल काय परवत स्रिंखला को देख कर लगता है मुझे क्या इसकी भी कोई सीमा होगी और फिर एक सीमा के बाद वह परवत स्रिंखला भी अपने को सीमा में बंदे हुए पाता है परंतु मानव की कामनाओं की इच्छाओं की महत्वा कांक्षाओं की परंतु मानव की इरशा की विश्वास घात की नकारात मक्ता की परंतु मानव की अभिलाशा की चाहना की भोग विलास की परंतु मानव की जोडने की संग्रह करने की खजानों को भरने की परंतु मानव की शाशन करने की और शोशन करने की कोई सीमा आज तक भी नजर ना आपाई है ना किसी सीमा में उसकी यह सब पर्वृत्यां मनोवृत्यां बंद पाई है और यही कार्ण है कि आज भी फिरता है मानव मारा मारा और सभी जानवर जंगल में रहे रहे हैं मजे से और यह मानव जानवर जो रहे रहा है बस्ती में है अपने ही बुनिवे जाल में फंसकर बेबस, लाचार और बेचारा मामा सरस्वती जी जीजे